हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि हमने पिछले कुछ वीडियोस में साइकोलॉजी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसी कड़ी में आज भी हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, ऋणात्मक सीखने का स्थानांतरण कहलाता है। ऑप्शंस हैं कुछ ना सीखना, सीखने में बाधा, बाएं हाथ से सीखना या गलत कौशल सीखना। तो यहाँ पे बात हो रही है ऋणात्मक सीखने का स्थानांतरण। तो ये जो है ये क्या है, अधिगम के स्थानांतरण की बात हो रही है। तो ऋणात्मक स्थानांतरण उसे कहा जाता है कि आपका जो पूर्व ज्ञान है वो आपको नवीन परिस्थितियों में क्या करेगा, बाधा उत्पन्न करेगा कुछ सीखने के अंतर्गत। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर टू है वो एकदम करेक्ट हो जाएगा कि ऋणात्मक सीखने का स्थानांतरण का क्या मतलब हुआ कि सीखने में बाधा उत्पन्न करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों में सीखने पर किसी भी प्रकार से कोई प्रभाव नहीं डालता है तो यह कहलाता है। ऑप्शंस हैं अधिगम का शून्य स्थानांतरण, समस्या समाधान अधिगम, अधिगम का सकारात्मक स्थानांतरण या अधिगम का नकारात्मक स्थानांतरण। तो यहाँ पे आप देखिए हमें बोला है कि पूर्व का जो भी अधिगम है वो नई स्थिति पर किसी भी प्रभाव, किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं डाल रहा है। तो यहाँ पे जो स्थानांतरण होगा वो होगा अपना ऑप्शन नंबर वन, अधिगम का शून्य स्थानांतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है पर यह उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं करता, इसे कहते हैं। ऑप्शंस देखिए, विधेयात्मक प्रशिक्षण अंतरण, निषेधात्मक प्रशिक्षण अंतरण, शून्य प्रशिक्षण अंतरण या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आप देखिए हमें क्या बोला कि क्रिकेट का खिलाड़ी है, उसने अपनी गेंदबाजी के कौशल को बहुत अच्छे से विकसित कर लिया, लेकिन उसका गेंदबाजी का कौशल उसके बल्लेबाजी के कौशल को किसी भी तरह से प्रभावित नहीं कर रहा है। तो पिछले क्वेश्चन में अभी हमने पढ़ा कि अगर आपका पूर्व ज्ञान नवीन परिस्थितियों में किसी भी तरह का कोई प्रभाव ना डाले तो उसे हम क्या बोलेंगे, ऑप्शन नंबर थ्री, शून्य प्रशिक्षण अंतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से क्या अधिगम स्थानांतरण का एक प्रकार नहीं है? ऑप्शंस हैं एक पक्षीय, द्विपक्षीय, लंबात्मक या बहुपक्षीय। यहाँ पे आप देखिए एक पक्षीय, द्विपक्षीय और लंबात्मक जो है वो आपके अधिगम स्थानांतरण के प्रकार है, बट जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है बहुपक्षीय, ये अधिगम स्थानांतरण का प्रकार नहीं है। तो अपना ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार बच्चा किस स्तर पर नियमों को स्वीकारता है? ऑप्शंस देखिए, सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत उन्मुखीकरण, पश्च पारंपरिक स्तर, पूर्व पारंपरिक स्तर या पारंपरिक स्तर। तो यहाँ पे आप देखिए कोहलबर्ग जो थे उन्होंने नैतिक विकास के सिद्धांत दिए थे, तो उनके जिस सिद्धांत के अनुसार बच्चा नियमों की स्वीकार्यता करता है तो वो है अपना ऑप्शन नंबर फोर्थ पारंपरिक स्तर। इसकी जो आयु होती है वो होती है दस से तेरह वर्ष की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डिस्प्रेक्सिया के लक्षणों में से एक है। ऑप्शंस हैं वर्तनी समझने में समस्या, गणितीय गणना करने में समस्या, एक कलम पकड़ने और लिखने में समस्या या भाषा के उच्चारण में समस्या। तो डिस्प्रेक्सिया जो है उसके अंतर्गत जो यहाँ पे समस्या आएगी वो आएगी अपने ऑप्शन नंबर थर्ड, एक कलम पकड़ने और लिखने में समस्या। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अकादमिक पाठ्यक्रम लिंग लिंग भेदभाव को कैसे बढ़ावा देता है? ऑप्शंस हैं पुरुष की तुलना में महिलाओं की उपलब्धियों का बहुत कम उल्लेख करना, पुरुषों और महिला छात्रों के बीच अनैतिक ग्रेडिंग, केवल पुरुष छात्रों के लिए गणित और विज्ञान पाठ्यक्रम पर केंद्रित करना, या महिला शिक्षा की तुलना में पुरुष शिक्षा के प्रति असमान निधिकरण। तो यहाँ पे आप देखिए, हमें बोला कि जो अकादमिक पाठ्यक्रम है वो लिंग भेदभाव को कैसे बढ़ावा दे रहा है। तो अपना ऑप्शन नंबर वन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है कि पुरुष की तुलना में महिलाओं की उपलब्धियों का बहुत कम उल्लेख करना। हम सभी ने अपनी पाठ्य पुस्तकें देखी है तो वहाँ पे भी हम ये चीज़ महसूस कर सकते हैं कि ज़्यादातर जो चीज़ें मेंशन है वो किसके बारे में है, मेल जो पुरुष होते हैं उनके जो उपलब्धियाँ हैं उनके बारे में ज़्यादा वहाँ पे चीज़ें दी गई है, लेकिन जो महिलाओं की उपलब्धियाँ हैं उनका वहाँ पे बहुत कम उल्लेख किया गया है। तो ऑप्शन नंबर वन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोनोलॉजिकल कोर कमी वाले बच्चे डैश से पीड़ित होते हैं। ऑप्शंस हैं डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिस्टोपिया या डिस्नोमिया। तो यहाँ पे आप देखिए जो फोनोलॉजिकल कोर की जो कमी है, ये अपना फोनोलॉजिकल कोर जो है ये किसका पार्ट है, ये है ऑप्शन नंबर वन डिसलेक्सिया का। तो फोनोलॉजिकल कोर की जो कमी वाले बच्चे हैं वो किससे पीड़ित माने जाएंगे, डिसलेक्सिया से पीड़ित माने जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक पिता अपने चार, छः और बारह वर्ष आयु के सभी बच्चों से उम्मीद करता है कि वे एक साथ समान विषय सीखें। यह विकास के किस सिद्धांत का खंडन होगा? ऑप्शंस हैं विकास की अलग-अलग दरें होती हैं, विकास सरलता से जटिलता की ओर आगे बढ़ता है, विकास परिपक्वता और अधिगम पर निर्भर करता है, या विकास एक सतत प्रक्रिया है। तो यहाँ पे आप देखिए तीन बच्चे हैं, चार, छः और बारह वर्ष की आयु वाले, लेकिन उनके पिताजी उनसे क्या उम्मीद कर रहे हैं कि वो एक साथ समान विषय सीखें। तो यहाँ पे विकास के जिस सिद्धांत का खंडन होगा वो होगा अपना ऑप्शन नंबर थ्री, विकास परिपक्वता और अधिगम पर निर्भर करता है। क्योंकि क्या होगा, परिपक्वता जो होगी वो उनके चार, छः, बारह जो उनके आयु वर्ष है उनके अनुसार उनमें परिपक्वता होगी। तो ये कैसे संभव है कि तीनों बच्चे एक साथ समान विषय सीख सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पियाजे की संवेदात्मक गामक अवस्था मीन संवेदी पेशी अवस्था की किस उप अवस्था में बच्चे आनंददायक कार्यों को दोहराते हैं जो पहली बार संयोग से हुए थे।
ऑप्शंस हैं प्राथमिक वृत्तीय अनुक्रियाएं, गौण वृत्तीय अनुक्रियाएं, सहज क्रियाओं का प्रयोग या मानसिक सम्मिश्रण। तो यहाँ पे आप देखिए हमें पूछा है कि ऐसी कौन सी उप अवस्था है जिसके अंदर बच्चे किसी भी कार्य को बार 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 रिपीट करेंगे जो कि पहली बार संयोगवश हुए थे। तो इसका जो ऑप्शन आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर वन, प्राथमिक वृत्तीय अनुक्रियाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामान्य छात्रों के साथ साथ वंचित समूहों के छात्रों को दी जाने वाली शिक्षा का प्रकार निम्न कहलाता है। ऑप्शंस हैं समावेशी शिक्षा, अनन्य शिक्षा, विशेष शिक्षा या एकीकृत शिक्षा। तो ऐसी शिक्षा जिसके अंदर वंचित समूह वाले छात्रों को सामान्य छात्रों के साथ शिक्षा दी जाएगी, ये जो कॉन्सेप्ट है ये है अपना ऑप्शन नंबर वन समावेशी शिक्षा का। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोबो गुड़िया प्रयोग किसने प्रस्तावित किया था? ऑप्शंस हैं बंडूरा, एरिक्सन, पावलोव या वाइगोत्स्की। तो आप यहाँ पे देखिए जो बोबो गुड़िया का प्रयोग था ये ऑप्शन नंबर वन बंडूरा ने प्रस्तावित किया था। और जो मॉडलिंग का जो कॉन्सेप्ट था कि बच्चे दूसरों को देख के आदर्श की तरफ, आदर्श का जो व्यवहार होता है उसको अपनाना चाहते हैं, समाज में जो वो देखते हैं उसी को अपने व्यवहार में लाना चाहते हैं, ये कॉन्सेप्ट भी किसने दिया था? बंडूरा ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनुबंधित उद्दीपक और अनुबंधित अनुक्रिया के बीच संबंध के क्रमिक ठहराव का वर्णन करने के लिए किस शब्द किस शब्द का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है पुनर्बलन अनुसूची, दंड, निरूपण या विलोप। यहाँ हमें बोला है अनुबंधित उद्दीपक है और अनुबंधित अनुक्रिया है, उनके बीच अगर हम ठहराव कर देंगे तो यहाँ पे जो चार ऑप्शन है उनमें से किस शब्द का हमें प्रयोग करना है। तो आप देखिए एक जो एक्सपेरिमेंट आपने पढ़ा होगा, कुत्ते पे जो एक्सपेरिमेंट किया गया था कि हम पहले घंटी बजा रहे हैं फिर उसको खाना दे दे रहे हैं, तो इससे कुत्ते ने क्या सीख लिया कि जब भी घंटी बजेगी मुझे खाना मिलेगा। तो जैसे ही आपने नेक्स्ट टाइम घंटी बजाई तो कुत्ते के मुंह में क्या हो जाएगा, लार आ जाएगी। लेकिन आपने क्या किया कि सिर्फ घंटी बजाई, उसे खाना नहीं दिया, और ये प्रक्रिया आपने दो चार बार दोहरा दी कि दो चार दिन आपने सिर्फ घंटी बजाई, उसे खाना नहीं दिया, तो एक समय ऐसा आएगा कि आप कितने भी घंटियां बजा लो उसके मुंह में लार नहीं आएगी। तो यहाँ पे क्या हुआ कि उस चीज़ का क्या हो गया, ऑप्शन नंबर फोर विलोप हो गया। तो यहाँ पे जो शब्द उपयुक्त होगा, बिल्कुल उपयोग किया जाएगा, वो होगा ऑप्शन नंबर फोर विलोप हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बच्चा केवल तभी खड़ा होता है जब शिक्षक कमरे में प्रवेश करता है, न कि जब कोई छात्र या कोई अन्य वयस्क प्रवेश करता है। अधिगम का कौन सा सिद्धांत इस व्यवहार की व्याख्या करता है?
ऑप्शंस देखिए, उद्दीपक विभेदीकरण, उद्दीपक सामान्यकरण, उद्दीपक अनुक्रिया या उद्दीपक प्रशोषण। तो यहाँ पे आप देखिए, हमें ये बोला है कि एक बच्चा क्या कर रहा है कि जब टीचर क्लास में एंटर हुआ तो वो क्या हो गया, खड़े हो गए, लेकिन अगर कोई अदर स्टूडेंट या और कोई बड़े इंसान क्लास में एंटर हुए तो वो खड़े नहीं हुए। तो यहाँ पे जिस सिद्धांत की बात हो रही है वो अपनी हो रही है उद्दीपक विभेदीकरण, कि बच्चों ने क्या कर लिया, विभेद कर लिया है कि ये हमारे गुरुजी हैं और ये कोई अदर पर्सन है। तो ऑप्शन नंबर वन अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज के वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.